हलो एरिवान आज हम डेली करेंट अफेर्स में बात करने वाले हैं रिसेंटली गुवा की गुवर्मेंट ने आईवीफ को फ्री आफ गॉस्ट कर दिया यह आईवीफ होता क्या है देख लेते हैं आईवीफ इन वैट्रो फर्टिलाइडेशन प्रॉसेस होता है जिस को हम हिं होते हैं और इस्पर्म के साथ इसको मिला देते हैं इसमें एक कंट्रोल लैब में और इससे क्या होगा तीन वीप तक इसमें रखेंगे तो वहां जो है बेबी बन जाएगा ठीक इस तरह का प्रॉसेस पुरा होता है अब देखें ये क्यों फरी आफ कॉस कर दिया है इसका कॉस जो होता है आई वी एफ का सब्तर हजार से तीन लाक रुपए तक होता है बहुत जादा मेंगा होता है और इस वज़े से बहुत से कपल जो होते हैं उसको बेर नहीं कर पाते हैं तो यहां की गॉवर्मेंट में यह एक स्टेप इनिशेटिव लिया है और जो डेटा आया है इसमें बताया गया है कि धाई लाक से तीन लाक लोग जो है अभी इन फैटाइल हैं तो इससे क्या होगा कि उन लोगों को भी थोड़ीशी सहुलियत होगी थैंक यू डेली करेंट अफेर्ज में बात करने वाले हैं इंडियन एर फोर्स ने रिसेंटली लांच करा है हीरन मार्क टू ड्रोन यह सर्विलांस होता है सर्विलांस करता है ड्रोन जो बॉडर एरिया होते हैं इसकी जो रेंज होती है 3000 किलोमीटर होती है इसका फुल फार्म क्या है male drone का medium attitude long endurance ठीक है ये हीरन मार्क 1 का updated version है हीरन मार्क 1 को 2009 में launch कर रहा था ठीक है और ये हमारा current affairs का topic था ये अब बात करने वाले है static awareness के air chief marshal को ने विवेक राम चौधरी है और Indian Air Force का headquarter कहा है न्यू देली का में है थैंक यू